वीडियो तो गाइस आज कैप्चर करने आया था मैं लाश्ट 1925 जोटपूर से जम्मु तवीग की और जाने वाली आखरी बार डाइटे ट्रेन और गाइस इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि भाई इस ट्रेन के साथ क्या क्या हुआ है भाई मतलब पिछले एक अफते तक यह ट्रेन रोती होगी भाई क्या हो रहा है इसके साथ यह सब मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले मैं आपको यह बता दू कि जित्ती भी ट्रेन डाइबर्टेट थी ना वह सब ट्रेने भाई या रीश्टोर कर दी गई है मतलब जो भी ट्रेने बटिंडा से अनुम दिखा रहा है एप पर नहीं दिखा रहा है जूसे आप मेरे को तो दिखा रहा था इवापिस नॉर्मल रूट से जाएगी डिवर्टेट नहीं दिखा रहा था और दिखना शिरू हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है वाया मंडी डबबली होकरी जाएंगी 19-2226 में यही दो वाकि सब तो डेली बेसिस पर नहीं थी बारह 2, four, 47, 44 और गईज एक और बात ये मैंने जितनी भी ट्रेञी ती अल्मुस्ट मैंने सब केप्चर की एक दो रह गी थी 1907 रह गई थी और उसकी लाँवावा जितनी भी डैवडिटी ट्रेंज जितनी भी मैंने अल्मुस्ट सब कर ली जो बची थी उन में से भाई या एक जीरो उनसाट उनिस जो आई नहीं नहीं न्यूटिन सुखिया भगत की कोटी भाई 26 तारीक को चलनी थी मेरे ख्याल से 29 या 30 को पहुंचनी थी और गाईज वो ट्रेन मेरे इसाब से कैंसल ही हो गई अब मेरे को रीजन नहीं मालू मैप पर मेरे को नहीं दिखा रहा है और उसकी डाउन ट्रेन जो बगत की कोटी से न्यूटिन सुखिया जानी थी जीरो 69 बीस और यह ट्रेन आपकी स्क्रीन पर मैं दिखाई रहा हूंगा और यह भी नहीं चली वाई पता निक क्या सीन हुआ मतलब कुछ एप पर दिखाई यह भी आ रही है आपके सामने 19225 जो मैंने एक बार भी कैप्चर नहीं थी यह मेरा फर्स्ट कैप्चर था और फर्स्ट होने के साथ साथ ही आखरी डेवर्टी ट्रेन भी थी 19225 जो कि आपने टाइटल में पड़ी लिया होगा इसके बाद तो आपको पता है सब नॉर्मल भी लेना होता है तो और आगे कोई ट्रेन चल रही होगी इसलिए उस टाइम डिपार्ट करवाया फिर यह पहुंची श्री गंगा नगर इसने पहुंचने भी लियोंगे ज्यादा से ज्यादा 40 मिनट सड़ सट किलोमेटर की दूरी है नोन स्टॉप जाना है 40 किलोमेटर का 40 मिनट का टाइम लेगी तो पांच बीस पर भाई यह पहुंच गई थी लेकिन साड़े पांच चलना था 07.56 अब श्री गंगा नगर वाले हो का इतना दिमाग तो सही नहीं है कि उसको पहले चला दे अभी पहले चलाएंगो 07.56 जो की श्री गंगा नगर से ठिंडा पसं इसको भाई अपनजी कोशी खड़ा कर दिया और जो कि उसके पीछे चल रही थी खड़ी हो नहीं थी लेकिन उसके बाद उसे सिगनल कब दिया इस साल नहीं अगले साल ठीक है आपको लग रहा होगा मैं बकवास कर रहा हूँ पर देखी भाई आगे इस ट्रेन के साथ क्या रही होगी तो गईज ये ट्रेन पहले से वेट कर रही होती है फिर इसे डिपार्चर फाइनली मिलता है और आगे जाके इसकी 1925 से पंजी कोशी में क्रोस करती है और उसके बाद भाई आगे इस टाइम बोर ट्राफिक होता है अब और में इसके बाद एक कोट रेंज 0472 ब इस पे चला देते तो और पहले ही पहुन जाती में भी और उसके आगे चला लेते 047 चपन परसंजर जो चल रही है चले 15 मिनिट बाद फिर उसको भी चला देते हमारी 19225 को पीछे पीछे लेकिन इन्होंने क्या किया इन्होंने पंजी को सी खड़ा रख है और ये आपको सामने ये जो वैग नहीं आ रहे है न ये भी अब और में इसके सामने आगे खड़ा हो गया था इसके कारणी से और लेट डिपार्चर मिला वाई मतलब मैं सोच रहा था भाई आप तो पूरा सेक्शन क्लीन है आप तो फुल स्पीड से स्किप मारेगी अब और को लेकिन ग कह रहा था इसे सवा साथ चलाया जा सकता था बोहर से और आगे से एक दिल्ली श्री गंगा नगर से क्रोसिंग और होती पर वो पक्की में हो जाती दस मिनट में ये पक्की बहुन जाती वहाँ पर क्रोसिंग हो जाती कोई सीन नहीं था भाई सब अराम से हो जाता लेकिन भ भाई फाल तुम्हें घडा रखी है यार मतलब उसे कितनी देर पहले वेढ़ा पुंचाया जा सकता है पहले ही वो लेट चल रही है गाईस चार बजे उसे हन्वानगर से निकलना आता है पहले वो चार फिच्पन पे निकली फिर उसके बाद उसे पसंजर के पीछे चलाया श बहाँ पर मेरे हिसाब से भाई या पानी भी नहीं मिलता मैं एक वर गया था गया आप इसे इसे स्टेशन पर पानी भी अभी लेवल नहीं दो अब और बॉर में चलो पानी मिल जाता है जैसा भी हो और जोट रहे ने प्लैट्फॉर्म पर उल्ड करते इंको तो फैशली प खड़ा कर दिया तो बहुत रोष्ट मार दिया इस सेक्षिन का और इसके बाद भाई देखिए 6-6 लाग के खड़ी कर दी थी उसके बाद भाई आठ अब और पहुंची दो घंटे लिए बहुंचने में 14 किलोमेटर के लिए दो घंटे ले रही है ट्रेइन और गाइस आगे क किलोमेटर को नोन स्टोप अगर चले तो कवर करने में लगते हैं अल्मोस्ट पचास मिनट पचास मिनट से भी कम टाइम में कर देती है लेकिन अपने सेक्षिन की लिए मैट कई जगा सो है कई जगा 110 तो पचास मिनट पगड़ के चलते है कई बार तो भाईया मैं सुबह जाता हूं ना शिरी गंगा नगर रीशी केश इंटरसिटी पे तो वो 55-56 मिनट में दो होल्ट के साथ पुंचा देती है इमलोड की दड़वा रुक्के भी पुंचा देती है खैर वो सबट आई है हम अभी इससी ट्रेन की बात कर रहें 19-25 की गाईज यह साड़े आठ से 25 के बीच में निकली थी अब और से और इसे मैक्सिमम टाइम लगना चाहिए था एक घंटा और क्रोसिंग भी पड़ जाती है रास्ते में तो लेकिन आपको क्या लगता है इतनी असानी से बढ़िंडा बुंचाएंगे क्या नई भाई सेक्शन की ट्रेन नहीं है यह तो ड डाइवर्टेट रेंज थी उनको कोई रिस्पेक्ट नहीं दी सेक्शन है रिस्पेक्ट तो दूर की बात भाईया साइड में लाके खड़ा कर देते थे तो गाइस मतलब बहुत कुछ हुआ है तो खैर छोड़िये गाईस अब तो डाइवर्टेट रेने बंद हो गई तो खैर इस वीडियो में इतना ही है तो मिलते हैं किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई